बिहार बोर्ड का एक चेहरा नकल वाला रहा है और नकल की एक तस्वीर पूरे देश में वायरल हुई और बिहार की शिक्षा व्यवस्था सवालों में आ गई है। और टॉपर घोटाला से लेकर नकल के अन्य आरोपों के दाग से बिहार बोर्ड अब काफी हद तक बाहर निकल चुका है। और वहीं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने सिस्टम पर सवाल खड़े करने वाली शिक्षा की तस्वीर बदल दी है। और अब बोर्ड परीक्षा 2022 के इंटर एग्जाम से पूर्व शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने नकल को लेकर अपील करते हुए इससे भविष्य के खतरे से आगाह किया है। और वहीं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित होने वाली साल 2022 की इंटर परीक्षा में नकल रोकने को लेकर बड़ी तैयारी है और 500 स्टूडेंट्स पर वीडियो कैमरा और हर कक्ष में सीसीटीवी कैमरे के साथ नकल रोकने की हर तैयारी की गई है। और अब सरकार भी नकल रोकने के लिए जागरूकता अभियान चला रही है। और बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने स्टूडेंट से अपील की है कि वो नकल कर अपना भविष्य बर्बाद ना करें। और उनका कहना है कि इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 1 फरवरी 2022 से 14 तक चलेगी। और शिक्षा मंत्री ने आगे कहा कि छात्र छात्राओं की प्रतिभा क्षमता को सम्मान देने और उनके शैक्षिक प्रदर्शन को प्रतिष्ठित करने के लिए नकल विहीन परीक्षा के आयोजन को लेकर सरकार दृढ़ संकल्पित है। और इंटर परीक्षा पास करने के बाद छात्र छात्राएं विभिन्न तकनीकी और व्यावसायिक पाठ्यक्रम के संस्थानों में नामांकन के लिए योग्य होते हैं, जहां अपनी प्रतिभा के बल पर कामयाबी हासिल कर अपने साथ-साथ समाज और राज्यों को गौरवान्वित करते हैं। और वहीं शिक्षा विभाग के शराबबंदी से जुड़े आदेश ने सरकार की टेंशन बढ़ा दी है और आदेश को तुगलकी फरमान बताते हुए आक्रोशित शिक्षक अब 6 फरवरी को राज्य की सभी 38 जिलों में सीएम नीतीश कुमार का पुतला जलाएंगे। और वहीं इस दौरान शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का भी पुतला जलाया जाएगा। और वहीं बिहार राज्य प्रारंभिक शिक्षक संघ ने आंदोलन तेज करने की चेतावनी दी है। सभी जिलों में संगठनों को हर स्तर पर विरोध प्रदर्शन करने को कहा है और अगर आदेश वापस नहीं लिया जाता तो स्कूल खुलने के बाद शिक्षकों का आंदोलन और उग्र हो जाएगा। और बिहार राज्य प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रदीप कुमार पप्पू ने कहा कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के प्रांतक 101 को पत्र जारी कर शिक्षकों को शराब पीने वालों को चिन्हित कर सूचना देने की दायित्व सौंपी गई थी और जो शिक्षा जगत और शिक्षकों के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है और ऐसे आदेश से शिक्षा व्यवस्था चौपट होगी। और पप्पू ने आगे कहा कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत माननीय न्यायालय और सरकार के मुख्य सचिव ने पत्र जारी कर शिक्षकों से किसी प्रकार की गैर शैक्षणिक कार्य नहीं लेने का आदेश कर चुके हैं। और इसके बाद भी शिक्षा के अधिकार अधिनियम का सत्यानाश करने के लिए तुगलकी फरमान जारी किया जा रहा है और अब बिहार में शिक्षकों को शिक्षण कार्य से अन्य कार्यों में लगाने का खेल चल रहा है। और कहा कि शिक्षकों द्वारा खुले में शौच करने वाले व्यक्तियों की पहरेदारी, चावल का बोरा बेचकर राशि जमा करने का आदेश समेत दर्जनों और शैक्षणिक जैसे दायित्व दिया जा चुका है। और स्पष्ट है कि सरकार शिक्षकों को अपमानित कर बच्चों के मौलिक अधिकार शिक्षा को चौपट करना चाहती है। और शिक्षक संघ ने रविवार को सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और शराबियों को पकड़वाने संबंधित आदेश की प्रतिक्रिया जलाई और यहाँ के ऐसे आदेश को संघ कभी नहीं मानेगी और ऐसे आदेश वापस नहीं हुआ तो राज्य भर में आंदोलन किया जाएगा। और इसी क्रम में 6 फरवरी 2022 को सभी जिला मुख्यालय पर मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री का पुतला फूंककर आंदोलन तेज किया जाएगा। मुजफ्फरपुर जिले के मनिहारी थाना क्षेत्र के मरीचा में प्रेमिका से मिलने आए प्रेमी को लोगों ने रंगे हाथ पकड़ लिया और फिर उसे बिजली के पोल से बांधकर जमकर पिटाई की गई। और इस दौरान किसी युवक ने इसका वीडियो बना डाला और सोशल मीडिया पर डाल दिया और दो मिनट से अधिक के इस वीडियो में आक्रोशित भीड़ की ओर से युवक की पिटाई करते देखा जा सकता है। और पिटाई का यह मामला मनिहारी पुलिस के संज्ञान में भी पहुंचा और वहीं थानेदार अजय पासवान ने जांच शुरू कर दी और उन्होंने कहा कि जिस गांव का यह वीडियो बताया जा रहा है वहां पर पुलिस छानबीन करने गई तो लेकिन कोई भी इस संबंध में जानकारी नहीं देने से बच रहा है। और वीडियो फुटेज के माध्यम से पुलिस इसमें दिख रहे लोगों की पहचान कर आगे की कार्रवाई कर रही है और कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और वीडियो सोमवार रात का है और युवक अपनी प्रेमिका से मिलने उसके घर रात के अंधेरे में पहुंच गया था और इसी दौरान आहट सुनकर युवती के परिजनों की नींद खुल गई और उन लोगों ने युवक को रंगे हाथ दबोच लिया और इसके बाद आसपास से भी काफी संख्या में लोगों की भीड़ मौके पर जुट गई। और पहले तो युवक को बिना बांधे ही पिटाई की गई, लेकिन जब वो भागने लगा तो भीड़ ने उसे दौड़ाकर दबोच लिया और फिर बिजली के पोल से बांधकर पीटा गया। और एक ग्रामीण ने नाम ना बताने की शर्त पर बताया कि युवक भी आसपास का ही रहने वाला था और उसके परिजनों को इसकी सूचना दी गई थी और बाद में उन लोगों के माफी मांगने और भविष्य में दोबारा ऐसी गलती नहीं करने पर युवक को छोड़ दिया गया। और थानेदार ने बताया कि किसी ने लिखित शिकायत अब तक थाने में दर्ज नहीं कराई है, लेकिन पुलिस अपने स्तर से इसकी जांच कर रही है।